नवस्कार मैं हूँ परवीन और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल वारे सच पांच राजियों के चुनाव का परिणाम आते ही अब हरियाना में भी रानितिक गलियारों के अंदर चर्चाएं गरम हो चुकिया और इसी के साथ गुरुग्राम की बात करें तो नगर निगम चुनाव और अगामी विधान सबाच चुनाव दोनों को लेकर चर्चाएं जारी है और ऐसे में सभी परत्याशी यों की बात करें दावेदारों की बात करें या राजनेरिक दलों की बात करें सबी अपने अपने हिसाब से परचार में जुट चुके हैं आम जनता को अपने साथ जोडने में जुटे हैं और इसी के साथ जनसे वक करांती पार्टी भी लगातार गुरुगराम वासियों के बीच में जाके जागरुटा लाने का प्रयास कर रहे हैं और उसके लिए अंकी जी हमारे साथ है और अंकी जी आपसे बात करेंगे सबसे पहले गुरुगराम के वीवज़ आपको देख रहे हैं आपका बहुत बहुत स्वागत है नमशकार सभी को बहुत बहुत धन्यवाद प्रविन जी अंकी जी बहुत जल्द चुनावों की गोशना हो सकती है ऐसे संभावना लगाई जा रही है वो काफी लंबे समय से आप अपनी पार्टी को मजबूत करने के लिए या यूं कहें कि चुनावों की तियारियों को लेके आप लगा तार विभिन कारेकर हम गुरुगराम के अंदर कर रहे है और अभी की बात करें तो आम जनता के अंदर जागरुप्ता को लेके या उनके साथ कनेक्टिविटी को लेके जनसेवक करांती पार्टी के दुवारा क्या किया जा रहा है प्रभीन जी जैसे कि अब जानते हैं हम जागरुप्त करें और मजबूत बनाएं तो अभी हाली में हम लोगों ने एक अभिहान चलाया है जिसका नाम हमने रखा जन जागरती भिहान इसके अंदर हम गुरुगराम के अलग-अलग शेत्रों में अलग-अलग कलोनियों में जा रहे हैं लोग हमें अमंत्रित कर रहे हैं क्योंकि दो साल से लोगों ने देखा पार्टी जिस प्रकार के कारिकरम कर रही थी तो लोग हमें पसंद कर रहे हैं क्योंकि हमने लोगों की समस्याओं का समाधान भी करवाया है उनकी आवास को बुलंद किया है तो हम लोगों के पास जा रहे हैं लोगों के पास जाकर के उनकी समस्याओं पे चर्चा कर रहे हैं उनके शेत्र की समस्याओं पे चर्चा कर रहे हैं और अपनी पार्टी की नितियों को विचारदारों को उन तक पुचा रहे हैं और लोग जुड़ भी रहे हैं सरफ पार्टी की नितियों और गुरुगराम की समस्याओं पर चर्चाओं का जो सिलह यह कब शुरू हुआ था और अभी तक कितनी ऐसी चर्चाए गुरुगराम के विविन शेत्रों में और किन-किन शेत्रों में कर चुकी है तेखे अगर मैं बात करूं कि जो यह कॉलोनी में राजीव नगर में इन दौफरông में हम चार जगाओं पे गए और लोगों से हमने मेलजल बढ़ाया लोगों की बाते सुनी लोगों को अपनी बाते बताई क्योंकि वर्तमान समय में लोगों के बास समय नहीं है मिलने का तो हमने एक प्रयास किया कि इन लोगों से मिला जाए और बहुत अच्छा रिजल्ट आ रहा है बहुत अच्छा रिस्पॉंस आ प्रशाशन में किसके पास जाएं तो ये ये ना सिर्फ उन्शेत्र की समस्या पूरे गुरुग्राम की पूरे हर्याना की समस्या है कि उनको लोगों को मालूम नहीं है कि कौन सम्मंदित अधिकारी है समस्या का तो हम उनको बता रहे हैं कि प्रशाशन में आप इनके पास जा सकते हैं और ना उनके पास जा सकते हैं हमें भी हमारी टीम भी लोगों की आवास को बलंद कर रही है और साथ में लोग जुड रहे हैं क्योंकि जैसे मैंने आपको बताया कि हमने विचारदारा बता रहे हैं कि पड़े लिखे लोग आगे हैं पॉलिटिक्स के अंदर तो तक आप लोगों तक रिज़ करने का प्रैस करेंगें. देखे हम प्रियास कर रहे हैं गुरूगराम के, हमने इसको अगर मैं संगटनात्मक्स रंचना की बात कर रहू है, तो हम ने 4 भागों में गुरूगाओं को बाटा है, क्योंकि हम रोज शाम को डेली शाम को कहीं न कहीं जाने वाले हैं सर इन जन जागरुटाओं से हटके और आखरी एक सवाल मेरा है कि क्या कभी जन सिवक रांती पार्टी के दोरा ऐसे प्रयास भी जारी रहेंगे कि एक जो टीस है और्ड गुरुगराम और न्यू गुरुगराम जो यह बोर्डर बन चुका है या यह दो नाम बन चुके गुरुगराम के वो दोनों नाम एक जैसे होगे एक जैसे स्तिती होगे एक जैसा विकास होगे गुरुगराम सिर्फ गुरुगराम बने बिल्कुल बिल्कुल सही कह रहे हैं परवीन जी आप क्योंकि जैसे ये कथित रूप में एक नारा देते हैं हर्याना एक, हर्यानी वी एक जे तो मैं कहूंगा ये सिर्फ कथित तोर पे ना हो ये जमीन पे भी दिखे और सच में आज गुर्गाओं को दो भागों में बाट दिया गया है नया गुर्गाओं पुराना गुर्गाओं और जन सेवक करांती पार्टी चुकि संभाव की दृष्टी से है संभाव देखती है तो हम गुर्गाओं को एक ही बनाएंगे एक गुरुग्राम, जैसे गुरुग्राम के नए गुर्गाओं के लोग हैं वैसी ओल्ड गुर्गाओं के लोग हैं तो सबको सुवीदायम बाभर मिलनी चाहिए मैं तो यही कहूँगा तो अंकी जी बहुत बहुत धन्यवाद आपका ये थे हमारे साथ अंकी जी जिनका कहना है कि एक गुरूगराम नेक गुरूगराम और लगबग इसी को लेके जन जागरुपता लगाता जारी है और इसी परकार गुरूगराम में विभिन उमीदवारों के दोरा, विभिन राजनेतिक लोगों के दोरा, विभिन राजनेतिक झाल झाल